Hello everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये टेस्टी स्नैक्स की Recipe, जिसको आप बहुत इजीली घर पे बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं ये, और आप इसको बनाकर जो है स्टोर भी कर सकते हैं काफ़ी टाइम के लिए। तो चलिए इस Recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने कढ़ाई ली है, इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ दो चम्मच तेल, टू टेबल स्पून। अब इसको डालकर यहाँ पर अच्छे से गर्म कर लेना है। फिर इसमें ऐड करना है लहसुन। तो यहाँ पर जो है चार से पाँच जगह मैंने लहसुन के कट कर लिए थे, उनको मैंने ऐड कर दिया है। अब इसको हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है। फिर इसमें ऐड करें मैं वन टीस्पून ज़ीरा। ज़ीरे को डालकर भी अच्छे से यहाँ पर ब्राउन कर लेना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक, एक कप पानी। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एक कप पानी इसमें ऐड कर दिया। आप जितना स्नैक्स बना रहे हो उसके हिसाब से इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। फिर इसमें ऐड करें मैं आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स से जो है इसका टेस्ट भी अच्छा आता है और ये देखने में भी अच्छा लगता है। फिर इसमें ऐड करना है आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और थोड़ी सी इसमें ऐड करनी है हल्दी। सिर्फ कलर के लिए ऐड करनी है इसमें हल्दी। अब इसको डालकर यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको अच्छे से गर्म कर लेना है पानी को, जब तक इसमें बबल्स नहीं आ जाते। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है बहुत अच्छे से पानी गर्म हो गया है। मैं इसमें ऐड करूँगी सूजी। तो ये स्नैक्स जो है सूजी से बनने हैं तो ये बहुत ईजिली बन जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं सूजी इसमें ऐड करी हूँ और इसको जो है ऐसे डालते रहना और कंटिन्यूसली चम्मच चलाना है, वरना तो इसमें लम्स हो जाता है अगर आप इसमें चम्मच नहीं चलाएँगे तो। तो इसको इस तरीके से चम्मच से करते रहना है, इसमें लम्स नहीं होंगे। फिर देख सकते हैं आप इनने जो है बहुत जल्दी पानी को काफ़ी ज़्यादा सोक कर लिया है। मैंने एक कप पानी रखा था इसमें। आप जितने मेजरमेंट के हिसाब से बना रहे हो उसके हिसाब से पानी और सूजी रख सकते हैं। अब इस पर लगा देनी लिड और इसको जो है पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ देना है। इससे जो है सूजी अच्छे से पक जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले ज़्यादा और अब्जॉर्ब कर लिया इन्होंने पानी और यहाँ पर ये अच्छे से पक भी गई है। अब इसको जो है कुछ देर ऐसे ही चम्मच की मदद से इसको कढ़ाई में इस तरीके से चलाते रहना है ताकि इसका टेक्सचर जो है स्मूथ हो जाए और आटे का डो होता है इस तरीके से बन जाए। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से हो गया है। मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसको ठंडा कर लूँगी। फिर इसमें ऐड करनी है चीज़। तो यहाँ पर देखिए मैंने चीज़ का क्यूब लिया है, उसको मैं अच्छे से ग्रेट करके इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास कोई और सी तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये स्नैक्स जो है चीज़ की मदद से और ज़्यादा चीज़ी बनते हैं और बहुत अच्छा टेस्ट आता है इनका। तो इसमें अगर आपको डालना है तो आप डाल दें चीज़, वरना इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है मैं दो क्यूब ऐड करूँगी चीज़ के, क्योंकि चीज़ी हो जाते हैं तो बहुत ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है इनका। आप अपने हिसाब से जितना आपको चीज़ डालनी हो उसके हिसाब से डाल सकते हैं, और अगर आपको नहीं पसंद तो स्किप कर सकते हैं। फिर देखिए मैंने चीज़ डाल दिया। मैं इसमें ऐड करूँगी धनिया। तो मैंने यहाँ पर बारीक कट करके धनिया रखा हुआ था। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है, इस तरीके से डो बना लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरीके से मैंने बनाया है, इस तरीके से एक डो बना लें इसका। ये बहुत ईजिली जो है बन जाता है।
अब इसके अंदर से जो है कुछ पार्टीशन कर लें। तो आप देख भी सकते हैं मैंने यहाँ पर जो है तीन पार्टीशन कर लिए हैं इस डो के, और मैं आपको बताती हूँ आगे करना क्या है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर छिड़क लिया है और इसके ऊपर जो है एक रोल मैंने उठाया और इस तरीके से इसको रोल बना लेना है। इसलिए मैं आपको कहेंगी तीन पार्टीशन है, जितना आपको पार्टीशन करना है उसके हिसाब से आप कर सकते हैं। अब देखिए ज़्यादा बड़ा हो रहा है तो इस तरीके से आधा करके आप इसको रोल कर सकते हैं। बिल्कुल एक साइज़ में रोल करना है, ऐसा नहीं करना कहीं से मोटा कहीं से पतला, एक साइज़ में इसको रोल कर लें। और छुरी की मदद से जो है इस तरीके से इसको कट कर लें। छुरी पे जो है तेल लगा लें, उससे जो है ये चिपकेगा नहीं और अच्छे से शार्पनेस में कट हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ईजीली जो है स्नैक्स बन के तैयार हो जाते हैं। इनको शेप देना ही बहुत ज़्यादा ईजी है। और अगर आप कोई और से स्नैक्स बनाना चाहते हैं, मतलब कोई और से शेप देना चाहते हैं, तो वो भी आप इसको दे सकते हैं। तो देखिए मैं छुरी की मदद से इसको काट रही हूँ, बहुत ईजीली जो है कट हो जाता है। बस थोड़ा सा छुरी पे तेल लगाना पड़ता है ताकि ये चिपके ना और अच्छे से धार मतलब शेप में कट हो जाए। तो यहाँ पर देखिए सारे स्नैक्स इस तरीके से कट कर लिए मैंने। अब मैं इनको एक प्लेट में रख दूँगी और इसके ऊपर से हमें जो है कॉर्नफ्लोर छिड़क लेना है। कॉर्नफ्लोर इसलिए छिड़क रहे हैं, ये एक तो क्रिस्पी भी हो जाएगा और ऊपर से जो है एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं, तो इसलिए मैं इसके अंदर कॉर्नफ्लोर छिड़क रही हूँ। तो थोड़ा सा दो से तीन चम्मच इसमें बस छिड़कना है हमें कॉर्नफ्लोर। तो देखिए अब ये मैंने अच्छे से रेडी कर लिए हैं। और अगर आप चाहें तो इनको स्टोर करके भी रख सकते हैं। कोई भी एक कंटेनर ले लें, उसमें आप इसको स्टोर करके बहुत ईजीली रख सकते हैं। आपको फ्रीजर में रखना पड़ेगा और जब आप चाहें तो इसको निकाल कर फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर स्टोर करने का तरीका ही बताती हूँ। ये देखिए मैंने एक कंटेनर लिया है और इसके अंदर भी हमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर छिड़क लेना है इस तरीके से और सारे स्नैक्स मैं रख दूँगी और इसको जो है स्टोर कर सकता हूँ फ्रीजर में जितना आप चाहें। लेकिन मैं आपको यहाँ पर फ्राई करके दिखा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर एक कढ़ाई में लिया है मैंने सरसों का तेल, इसको अच्छे से गर्म कर लेना है और जितने स्नैक्स एक बारी में आ रहे हों उसके हिसाब से इसके अंदर डिप कर देना है, तो ये अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। अगर आपको कोई और सा तेल यूज़ करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। और आप जो है इसको हल्की आंच पे फ्राई करें, ज़्यादा तेज़ आंच पे फ्राई ना करें। पहले तेल की आंच को जो है तेज़ रखें, फिर हल्का कर दें। हल्की आंच पे जो है अच्छे से फ्राई हो जाते हैं और बहुत क्रिस्पी बनते हैं ये, तो इसलिए मैं इसको हल्की आंच पे ही फ्राई करूँगी। और जितने स्नैक्स आ रहे हैं उसके हिसाब से इसमें डाल दें, ज़्यादा इसमें ना भरें क्योंकि ये फिर एडजस्ट नहीं हो पाते हैं और टूट जाते हैं। तो देखिए इनका बहुत अच्छे से जो है ये कलर आ चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छा इनका कलर आ गया है। तो अब जो है इनको निकाल लेना है, ज़्यादा डार्क नहीं करना है इनका कलर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा ऑयल जो है स्क्वीज़ कर लेना है और इसको जो है निकाल लेना है इस तरीके से। तो लीजिए हमारे स्नैक्स जो है बन के रेडी हो चुके हैं, बहुत ईजिली बन जाते हैं ये और बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में और इनकी क्रिस्पीनेस बहुत ज़्यादा होती है स्नैक्स की। तो आप भी एक बार इसको बना के ज़रूर ट्राई करें, बहुत टेस्टी स्नैक्स बन जाते हैं, बहुत जल्दी बन के तैयार होते हैं ये। तो आपको ये Recipe कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी है तो प्लीज़ video ko like करें, मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ channel को subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये Recipe कैसे लगी, आपने इसको ट्राई किया है नहीं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में न्यू टेस्टी recipes के साथ। Thanks for watching this video.